नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. तिरासी साल के शरद पवार ने भाजपा को भूत बना दिया है। उन्होंने अकेले दम पर टीवी वालों के बादशाह को बता दिया है कि देख लीजिए 18-18 घंटे काम करते कैसे हैं। जरा अदालत का रवैया देखिए। इसके पहले बदलापुर में दो छोटी-छोटी बच्चियों के साथ यौन उत्पीड़न की घटना पर पूरा महाराष्ट्र उबल रहा है। एक तरफ कोलकाता की घटना पर हाईकोर्ट से सुप्रीम कोर्ट तक तमतमा उठा, वहीं बदलापुर की घटना पर उसने बंद पर भी रोक लगा दी। मुख्यमंत्री eknathshinde ने अदालत से मिले वरदान को अपनी जीत की तरह लिया, लेकिन वो शनिवार को सप्ताहांत की गहरी नींद में मीठे-मीठे सपनों में डूबे ही थे कि अर्दली ने जगा दिया। साहब शरद पवार धरने पर बैठ गए हैं, उठिए, आपके खिलाफ कांड हो गया है। जी हां, महाराष्ट्र में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी, शरद चंद्र पवार, कांग्रेस और शिवसेना यूबीटी ने बदलापुर के स्कूल में बच्चियों के साथ हुए यौन उत्पीड़न के मामले में सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। आपको पता ही है कि इसे लेकर महाविकास अघाड़ी ने 24 अगस्त यानी शनिवार को महाराष्ट्र बंद बुलाया था, लेकिन बॉम्बे हाईकोर्ट ने प्रोएक्टिव रवैया दिखाते हुए भाजपा शिंदे सरकार को साफ बचा लिया। कहा कोई बंद नहीं होगा, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी इसकी अपील नहीं करेगी। भाजपा शिंदे ने चैन की सांस ली। कोलकाता पर आसमान सिर पर उठा लेने वालों ने बदलापुर पर जारी विरोध को दबाए जाने पर चैन की सांस ली, लेकिन जब पता चला कि शरद पवार बांह पर काली पट्टी बांधकर धरने पर बैठ गए हैं तो modi, शाह, फडणवीस, शिंदे, नड्डा सबकी नींद उड़ गई। पता नहीं पवार साहब आराम क्यों नहीं करते। शरद पवार के साथ शिवसेना, यूबीटी और कांग्रेस के नेता भी पुणे में काली पट्टी बांधकर धरने पर बैठ गए थे। सुप्रिया सुले भी इस धरने में मौजूद थी। पूरी मीडिया का ध्यान शरद पवार के धरने की तरफ चला गया। देखिए कि बदलापुर की घटना 16 अगस्त की है। 23 साल के आरोपी ने 3 और 4 साल की दो मासूम बच्चियों के साथ एक नामी स्कूल के वॉशरूम में यौन शोषण किया। आरोप लगे कि मुख्यमंत्री eknathshinde ने जानबूझकर इस मामले को दबाने की कोशिश की, क्योंकि आरोपी का नाम अक्षय शिंदे है। इस स्कूल में 1200 से ज्यादा बच्चे पढ़ते हैं। आरोपी इसी स्कूल में सफाई का काम करता था। बताया जाता है कि पुलिस को सूचना मिलने के बाद भी उसने जांच में लापरवाही बरती। इससे लोग भड़क गए और अगले दिन सड़कों और रेलवे ट्रैक पर जाम लगा दिया। कोलकाता की घटना के बीच सामने आए बदलापुर की घटना ने पूरे देश का ध्यान अपनी तरफ खींचा।
अब देखिए कि शरद पवार धरने पर बैठे थे तो महाराष्ट्र विधानसभा में विपक्ष के नेता कांग्रेस विधायक विजय वडेट्टीवार मीडिया को लेकर मोर्चा खोल देते हैं। उन्होंने कहा कि राज्य में कानून व्यवस्था की स्थिति भयावह है, हम सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं और महिलाओं के खिलाफ हो रही घटनाओं की ओर सरकार का ध्यान आकर्षित करने की कोशिश कर रहे हैं। लोगों के आंदोलन के बावजूद अगर राज्य में ऐसी घटनाएं होती रहती हैं तो इससे पता चलता है कि महाराष्ट्र में अपराध पर कोई नियंत्रण नहीं है, अपराधियों में कोई डर नहीं है। वहीं शिवसेना यूबीटी नेता संजय राउत ने कहा कि महिलाओं पर हो रहे अत्याचार के विरोध में महाविकास अघाड़ी ने बंद बुलाया था। कोर्ट ने ऐसा नहीं करने को कहा। हम कोर्ट के फैसले का सम्मान करते हैं, लेकिन हम विरोध प्रदर्शन करेंगे। कांग्रेस, एनसीपी और शिवसेना यानी महाअघाड़ी की सारी पार्टियां इस प्रदर्शन में शामिल होंगी। संजय राउत ने कहा, हमारी आवाज को दबाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन हमारी लड़ाई जारी रहेगी। कमाल की बात तो यह है कि बॉम्बे हाई कोर्ट ने 23 अगस्त को राजनीतिक दलों को 24 अगस्त या आगे की किसी भी तारीख पर प्रस्तावित महाराष्ट्र बंद का आह्वान करने से रोक दिया था। कोर्ट ने कहा था कि इस तरह के विरोध प्रदर्शन की वजह से सामान्य जनजीवन प्रभावित होगा। पीठ ने जुलाई 2004 में हाईकोर्ट के फैसले का हवाला दिया, जिसमें उसने कहा था कि बंद या हड़ताल करना असंवैधानिक कृत्य माना जाएगा। मजे की बात यह है कि इसके दो दिन पहले ही कोटे के भीतर कोटे के खुद सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ दलित पिछड़े संगठनों ने पूरा भारत बंद कर दिया। इसी तरह विपक्षी गठबंधन महाविकास अघाड़ी ने ठाणे जिले के बदलापुर के एक स्कूल में दो बच्चियों के कथित यौन उत्पीड़न के विरोध में 24 अगस्त को पूरे महाराष्ट्र में बंद का आह्वान कर दिया था। लेकिन हाईकोर्ट का आदेश आने के बाद शरद पवार ने बंद वापस लेने की अपील की। कांग्रेस और शिवसेना ने भी ऐसी ही अपील जारी की, लेकिन सरकार को पता ही नहीं चला कि तीनों पार्टियां प्रदर्शन से पीछे नहीं हटी हैं। 24 अगस्त को तीनों ही पार्टियों ने विराट धरना प्रदर्शन की तैयारी कर डाली थी। सरकार इसके लिए बिल्कुल तैयार नहीं थी, लेकिन शरद पवार के धरने की अगुवाई करने से हलचल मच गई। इसके एक दिन पहले ही पवार ने कहा था कि सरकार जेड प्लस सुरक्षा देकर उनकी जासूसी कराना चाहती है। आपको बता दें कि महाराष्ट्र बंद के ऐलान के फौरन बाद केंद्र ने शरद पवार की सुरक्षा श्रेणी बढ़ाते हुए जेड प्लस कर दी थी। इसके पहले उन्हें जेड श्रेणी की सुरक्षा मिली हुई थी। इस पर प्रतिक्रिया देते हुए पवार ने केंद्र के फैसले पर शक जाहिर करते हुए कहा था कि यह उनकी जासूसी और जानकारी प्राप्त करने का एक तरीका हो सकता है, क्योंकि महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव नजदीक है। पवार ने इस पर चुटकी लेते हुए कहा था कि गृह मंत्रालय के एक अफसर ने मुझे बताया कि सरकार ने तीन लोगों को जेड प्लस सुरक्षा देने का फैसला किया है। मैंने उनसे पूछा कि बाकी के दो और लोग कौन हैं, तो उन्होंने बताया कि एक आरएसएस के मुखिया मोहन भागवत हैं और दूसरे वाले खुद केंद्रीय गृह मंत्री amitshah हैं। इसको लेकर भी हंगामा मचा हुआ है, क्योंकि पवार ने अपनी सुरक्षा श्रेणी बढ़ाए जाने को जासूसी कांड से जोड़ दिया है। आपको बता दें कि ठाणे जिले के बदलापुर के एक स्कूल में चार साल की दो बच्चियों के कथित यौन उत्पीड़न के खिलाफ हजारों लोग सड़कों पर उतर आए थे, रेल पटरियों को जाम कर दिया था। मुख्यमंत्री eknathshinde ने इस विरोध प्रदर्शन को राजनीतिक बताया था। शरद पवार इस पर भड़क गए थे। उन्होंने कहा था कि मुख्यमंत्री को इस तरह की बात करने से बचना चाहिए। लोगों ने बच्चियों पर हुए अत्याचारों के खिलाफ प्रतिक्रिया दी थी, इसमें किसी का कोई राजनीतिक मकसद नहीं था। बदलापुर की घटना के बाद इस प्रदर्शन में शामिल हुए कई लोगों के खिलाफ भाजपा सरकार ने, शिंदे सरकार ने, महाराष्ट्र की पुलिस ने मामला दर्ज किया और उन्हें गिरफ्तार किया। शरद पवार इस पर भी बुरी तरह भड़के हुए हैं। उन्होंने कहा, लोग घटना पर प्रतिक्रिया देने के लिए एक साथ आए थे, उन्होंने शांतिपूर्ण तरीके से विरोध प्रदर्शन किया, फिर भी उनके खिलाफ मामले दर्ज किए गए। सरकार ने इस मामले में संवेदनहीनता दिखाई है और अब शरद पवार का काली पट्टी बांधकर धरने पर बैठ जाना। चुनाव की तरफ बढ़ते महाराष्ट्र में ये मौजूदा सरकार के लिए एक ऐसी मुसीबत बन गई है जिसका असर वोटिंग में दिखाई पड़ेगा। bjp ने जिसे स्थानीय घटना मानकर समेटने की कोशिश की थी, दबाने की कोशिश की थी, उसको इंडिया गठबंधन ने पूरे राज्य का मुद्दा बना दिया है। ऊपर से हाईकोर्ट ने यह कहकर सरकार की खिंचाई कर डाली कि आप स्कूल के खिलाफ कार्रवाई से बच क्यों रहे हैं। खबर यह भी आ रही है कि स्कूल को कुछ राजनीतिक दलों का संरक्षण हासिल है। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन कर दीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। हमारा ट्विटर हैंडल है Article19 India और मेरा ट्विटर हैंडल नवीन जर्नलिस्ट। नमस्कार।